Hello friends, welcome back to my channel. आज की इस वीडियो में बात करेंगे ICC T20 world cup 2022 के फ़िफ्थ मैच के बारे में, जो कि Namibia VS NETHERLANDS के बीच है। और इस मैच को आप आज सुबह के साढ़े नौ बजे से देख सकते हैं फ्रेंड्स। और यह मैच ऑस्ट्रेलिया के Simonds Stadium में खेला जाने वाला है। पिच की बात की जाए तो पिच बैलेंस्ड है। फर्स्ट इनिंग के एवरेज स्कोर 150 देख सकते हैं। वेदर की बात की जाए तो 16% चांसेस है बारिश होने की। टेम्परेचर 6 डिग्री सेल्सियस रहने वाली है। ह्यूमिडिटी 95% रहने वाली है। तो फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं, पहली बार देख रहे हैं मेरी वीडियो को, तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस आपको सबसे पहले मिल सके। अब अगर namibia के पिछले पाँच मैचेस की बात की जाए तो चार मैचेस में जीत हुई, एक मैच में हार हुई है। वहीं Netherlands के पिछले पाँच मैचेस को देखा जाए तो चार मैचेस में हार हुई है, एक मैच में जीत हुई है। और अगर इनके बीच खेले गए हेड टू हेड मैचेस की बात की जाए फ्रेंड्स, तो एक बार namibia की जीत हुई है, एक बार Netherlands की जीत हुई है। अब अगर namibia के पिछले टेन मैचेस में विनिंग परसेंटेज की बात की जाए तो सेवेंटी परसेंट मैचेस में जीत हुई है। वहीं Netherlands के पिछले टेन मैचेस में विनिंग परसेंटेज देखा जाए तो फिफ्टी परसेंट मैचेस में जीत हुई है। अब अगर पिछले पाँच मैचेस के आधार पर टीम एनालिसिस किया जाए तो ओपनिंग में दोनों ही टीम एवरेज है, मिडिल ऑर्डर में दोनों टीम स्ट्रॉन्ग है। बैटिंग डेप्थ की बात की जाए तो दोनों टीम एवरेज है। पेस बॉलिंग में दोनों टीम स्ट्रॉन्ग है। स्पिन बॉलिंग में Netherlands की टीम एवरेज है, namibia की टीम वीक है। अब अगर मैच विनर की बात की जाए फ्रेंड्स, तो दोनों टीम्स को कंपेयर करने पे ICC T20 world cup 2022 के इस फ़िफ्थ मैच में हमारे एनालिसिस के अनुसार namibia के जीतने के चांसेस ज़्यादा हैं। आपकी क्या थिंकिंग है फ्रेंड्स इस फिफ्थ टी ट्वेंटी मैच को लेकर? आपके अनुसार कौन सी टीम जीत सकती है? आप अपनी राय मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है फ्रेंड्स, तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करना ना भूलें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस आपको सबसे पहले मिल सके। साथ ही साथ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ये वीडियो शेयर करें फ्रेंड्स। मुलाकात होगी अगले वीडियो में। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।